बैंगलोर में यहां पे एकत्रित हुए यह दूसरी मीटिंग थी बटना में सूरा पार्टियां एकठी हुई थी तो यह अच्छी बात है कि कुन्बा बढ़ रहा है आज से नौ साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंद्र मोदी जी को भारी गुवमत देगे जिदाया था इन नौ साल के अंदर उनके पास मौका था वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन नौ सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम घह सके कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उन्होंने कोई कसर नी छोड़ी सबसे बेस्त हो है आप सेकिंड क्लास की रेलवे की टिकेट लेके किसी भी ट्रेन में चड़ जाई आपको पता चल जाएगा कि आज से चार-पांट साल पहले रेलवे ठीक था चला करती थी अज पूरी बरबाद कर दिया इन्होंने रेलवे इन्होंने एकनामी बरबाद कर दी इन्होंने रेलवे बरबाद कर दी सारे एरबोट बेच दिये इन्होंने जहाज बेच दिये आसमान बेच दिया धर्ती बेच दी पाताल बेच दिया सब कुछ इन्होंने अपने लोगों को बेच दिया कोई कसर निचोगी आज देश में हर आदमी दुखी है योगा दुखी है किसान दुखी है, मजदूर दुखी है, वेबाल दुखी है, इंडस्टिलिस दुखी है, ग्रेगली दुखी है, ऐसा कौन सा वेक्ति है जो दुखी नी है, तो आज ये 56 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए, हम देश को एक तरफ बजाना है, जिस पूरे देश के अंदर रफरत फैलाई जा रही है, उससे बचाना है, और दूसरी तरफ एक नई भारत का सपना लेके हम सब लोग की कट्कियों में हैं, जिसमें हर युगा को रोज़दार मिलना चाहिए, हर गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, हर बिमार में को अच्छा इलाज मिलना चाहिए, यह सपना लेके हम सब लोग की कट्के में हैं, जहां पे ऐसा भारत होगा, जहां सब सुख शांती होगी, प्यार मोहबद होगी, और देश करक्की करेगा, ना कि देश के साधन जोने कुछ लोगों के लिए, चंद लोगों के लिए ल में जोगों के लिए लोगों के लिए?